हेलो फ्रेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको बेभ्ड़ड डेकुरेशन आइटम शेयर करूगी जिनका यूज मैं अपने बेभी के बेभ्ड़ड़ड़ सेलीब्रेशन में करूगी तो शुरू करते हैं, मेरा फर्स्ट आइटम है जिसका मैं यूज करंगी यह है मेरा फर्स्ट आइटम जिसका मैं अपने बेबी के बर्थडे डेकॉरेशन में यूज करूंगी इसमें लाइट का भी फीचर रहता है जिसे नाइट में आप आप साइड में बेबी का बर्थडे प्लान कर रहे हैं फिर इंसाइड तो कुछ लाइटनिंग बर्थडे मे लगता है चली मैं आपको साइड आइटम के तरफ मूव करते हैं मैं आपको साइड आइटम दिखाती हूं मेरी बेबी का नेम जो है वह एलफा बैट्स के फॉस्ट लेटर चे शुरू होता है तो मैंने इसको ऑनलाइन मंगाया इसमें भी लाइट का फीचर रहता है और यह बहुत ही खूब थूरत लगेगा देखिये अब मैं आपको अपना थर्ड आइटम दिखाती हूं जो मैं डैकॉरेशन के लिए यूज़ करने वाली हूं यह थर्ड आइटम जिसको मैं बेबी के बर्थे डैकॉरेशन के लिए यूज़ करने वाली हूं यह बैलून है जिसमें यह गोल्ड, रैड, ब्लैक और वाइट अकॉर्डिंग टू थीम आप बैलून का कलर चेंज कर सकते हैं जैसे मेरी बेबी का ड्रैस गोल्डन ब्लैक तो मैंने गोल्डन ब्लैक का थीम बनाया है अगर आप मॉर्णिंग में बड्डे प्लान करते हैं तो उसके कोल्डिंग कलर को चेंज कर सकते हैं अब मैं आपको दिखाती हूं फोर्थ आइटम जो मैं बड्डे डैकॉरेशन के लिए यूज़ करूंगी यह फोर्थ आइट यह कुछ आपको ऐसे दिखने वाला है अभी प्रॉपर प्लेस पर हैंग नहीं है जहां हमने डिसाइड किया बेवी का बर्थ डे सेलिगरेट करने का वहां पर जब मैं आपको पूरी डैकॉरेशन करके दिखाऊंगी वह भी मैं वीडियो शेयर करूंगी आप मेरे चैनल प इसका नेम है पार्टी पैंक बैलून स्टैंड ओल्डर विद स्टेक्स कप एंड बेस स्टेंड इसमें आपको स्टिक बिलती हैं एंड बैलोन के लिए कप मिलते हैं एंड बेस स्टैंड है इसको कैसे और गिनाइज करना है इसके लिए मैंने वीडियो शेयर की वह आप तो टोटल आइटम मैंने आपके साद शेयर कर दी है अब जो डेकोरेशन होगी वह भी मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह के की डेकोरेशन लगेगी वह सब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी जिसको आप मेरे चैनल पर जाके बाच कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें कि बाइ